अपनी कॉमेडी से दर्शकों को हसाने और विलन बनकर दराने वाले अक्टर प्रांका आज 99 बर्दे है प्रांका जनम डेली के बली मारान इलाके में 12 फरवरी 1920 को हुआ था बचपन में उनका नाम प्रां कृष्ण सिकन्थ था जो फिल्मों में आने के बाद सिर्फ प्रां रहे गया दिल्ली में उनका परिवार बेहत समरुद था वो बचपन से ही पढ़ाई में होश्यार रहे खास तोर पर गणित में बारवी की परिक्षा उन्होंने रामपुर के राजा हाइ स्कूल से पास की बहुत कम लोग जानते होंगे की प्रां बड़े होकर एक फोटोग्राफर बनना चाहते थे और इस अपने को पूरा करने के लिए उन्होंने डेली की एक कमपनी एदास एंड कमपनी में अप्रेंटिस भी की 1940 में लेखक मुहमद वली ने जब पान की दुकान पर प्रां को खड़े देखा तो पहली ही नजर में ही उन्होंने अपनी पंजाबी फिल्म यमला जट के लिए उन्हें साइन कर लिया ये प्रांड की पहली फिल्म बनी और सुपर हिट रही लुहार फिल्म इंडस्ट्री में एक खलनायक के तौर पर उभरने वाले प्रांड को हिंदी फिल्मों में पहला ब्रेक 1965 में फिल्म खानदान से मिला दलसुक पंचोली की इस फिल्म में उनकी एक्टरेस नूर जहां थी बटवारे से पहले प्रांड ने 22 फिल्मों में नेगिटिव रोल किया वो उस समय के काफी चरचित विलन बन चुके थे आजादी के बाद उन्होंने लाहोर छोड़ दिया और बंबई आ गए ये उनके लिए संगर्ष का समय था मंबई आने के बाद प्रांड को फिल्म जिदी में काम मिला इस फिल्म के लीर रोल में देवानंद और कामिनी कोशल थे जिदी के बाद इस दशक की सभी फिल्मों में प्रांड खलनायक के रोल में नजर आए 1955 में दिलीब कुमार के साथ आजात, मदुमती, देवदास, दिल दिया, दर्द लिया, राम और शाम काफी इंपॉर्टन रहे फिल्म जन्जीर की किरदार विजह के लिए प्रांड ने निर्देशक प्रकाश महरा को अमिता बच्चन का नाम सुझाया था इस फिल्म ने अमिता बच्चन का करियर पलट दिया था, इस किरदार को पहले देवानंद और धर्मिंदर ने नकार दिया था प्रांड ने अमिताब की दोस्ती के चलते इसमें शेर खान का किरदार भी निभाया था इसके बाद अमिता बच्चन के साथ जंजीर, डॉन, अमर अकबर एंथोनी, मजबूर, दोस्ताना, नसीब, कालिया और शराबी जैसी फिल्में की थी प्रांड को तीन बार फिल्म फेर बेस्ट सपोर्टिंग अक्टर का पुरसकार मिल चुका है 1997 में उन्होंने फिल्म फेर लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला प्रांड को हिंदी सिनेमा में उनकी योगदान के लिए 2001 में भारत सरकार से पद्मभूशन भी मिला और इसी साल दादा साइफ फाल के अवार्ड भी मिला प्रांड ने तकरीबन 350 से अधिक फिल्मों में काम किया कापते पैरों की वज़ह से वो 1997 से वीलचेर पर जीवन गुजार रहे थे प्रांड की परसनल लाइफ की बात करें तो उन्होंने 18 एप्रिल 1945 को शुकला अलुवालिया से शादी की थी 1998 में प्रांड को दिल का दौरा पड़ा था उस समय वो 78 एर्ज के थे येर 2013 में 93 एर्ज की उम्र में प्रांड ने अपनी अंतिम सांसे ली Bureau Report Indian Film History For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube channel